Top 10 Most Haunted Places of the World हलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Top 10 हिंदी में क्या आपको भूतों में विश्वास है? हाँ या ना? ये दो आपको तैय करना है लेकिन आज हम आपको बताने वाले हैं दुनिया की Top 10 सबसे खौफनाग जगहों के बारे में कोई है कहते हैं दुनिया का कोई भूत प्रेथ इनसान से ज्यादा खतरनाक नहीं होता इनसान शायद इन से ज्यादा नुक्सान पहुँचा सकता है लेकिन आज इनकी बात हम करने वाले हैं ये Haunted Places की खेयाती पूरी दुनिया में है इन जगहों को दुनिया के टॉप गोस्ट बस्टर्स ने भी खौफनाक माना है यहां अद्माओं के होने की पुष्टी की जा चुकी है तो आईए देखते हैं दुनिया की टॉप टेन Most Haunted Places ग्रेफ रायर्स कर्थियाड एदिनबर्ग युनाइटिट किंडम का ये कबरगा कई सारी Paranormal Activities के लिए मशूर है यहां आने वाले कई लोग गायब हो चुके हैं यहां के गार्ड के अनुसार यहां कुल 200 लोग गायब होए हैं यहां आने वाले कई लोगों को चोट लग जाती है और कई लोगों ने भूतों को यहां चलते हुए देखा है एक बार यहां एक बेघर व्यक्ती ने रात गुजारी थी और तब उसने रात को यहां पे दफनाए गए मिस्टर मकीजी को उसकी ओर आते हुए देखा उसके बाद से यहां होने वाली घटनाए बढ़ती चली गई कहीं भी जाने वाले टूरिस्ट वहां की हेरिटेज विल्डिंग्स को देखना बहुत पसंद करते हैं लेकिन स्कॉटलैंड का एडिनबर्ग कैसल अपने आप में अलग है यह कैसल आइलन में बनाया गया है यहां पर कई कुटों की आवाज सुनी जा सकती है पर उन्हें देखा नहीं जा सकता इसके अलावा यहां एक बिना सर वाले आदमी को देखा जाता है वो आदमी यहां ड्रम्स बजाने का काम करता है 2001 में इस कैसल की साइन्टिफिक रिसर्च की गई थी जिसमें रिसर्चर्स ने भी माना कि उन्हें भूत दिखाई दिये थे मांक किंग्स क्लोज स्कॉटलाइंड मांक किंग्स क्लोज गलियों का एक सा मूँ है जो कई सारे घरों और आफिसेस की ओर ले कर जाता है यहां कई सारे टैनल्स भी हैं जिन में अंधेरा हुआ करता था एक बार शेहर में फैले हैजे की विमारी के बाद इस रास्ते से निकलना बंद कर दिया गया था हाल ही में यहां एक बूड़ी औरत का भूथ अकसर देखा जाता है इस बूड़ी औरत के भूथ के अलावा यहां एक बच्ची का भी भूथ देखा जाता है ऐसी कई सारी घटनाओं के कारण इसे लिस्ट में जोड़ा गया है दिन में टूरिस्ट से भरा रहने वाला ये टावर रात को हॉंटेट हो जाता है ये कई सारे इंगलिश शासकों का घर रहा है जिन में से कई प्रिंसेस को यहीं मार दिया गया था यहां रात को नौकरी करने वाले कई गार्ड्स यहां से जा चुके हैं क्योंकि उन्होंने यहां दो प्रिंसेस के भूतों को अक्सर देखा है। इन दोनों प्रिंसेस ने अपने अंकल रिचर्ड की हत्या कर दी थी। यहां बिना सर की लेडी जेन का भी भूत देखा जाता है। इसलिए यहां रात को टूरिस्ट्स के रुखने की इजाज़त नही इंग्लेंड के ग्लॉस्ट्रिशार नाम के एक छोटे से टाउन में ये इन काफी प्रसित्र है क्योंकि यहां ठहरने की हिम्मत कोई भी नहीं करता इस इन को एक नए व्यक्ति को बेच दिया गया था लेकिन उसके यहां आने के पहले दिर ही उससे अपने बिस्दर से उचाल क बाहर फेक दिया गया था ऐसा कई बार हुआ जब वो किसी को भी देख नहीं पाता था लेकिन एक अत्रिश्य शक्ति उसे उठाकर बाहर फेक देती थी इन घटनाओं के बाद इससे एक प्रमुक हांटेट प्लेस के रूप में देखा जाने लगा हाइगेट सिमेट्री दो ऐसे तो इसे कई समय से हांटेट पताया जाता था लेकिन जब से यहां पे एक बुढ़ी औरत का मृत शरीर मिला है तब से यहां पर आने से लोग ड़ते हैं कई लोग ने यहां एक साथ फीट लंबे आदमी को चलते हुए देखा है जिसकी आखे लाल बताई जाती हैं आदमी यहां मौत भी होने लगी चार और टेल लुनाटिक असाइलम ऑस्ट्रेलिया लुनाटिक असाइलम में दिमागी तोड़ से पागल लोगों को रखा जाता था इसका निर्माण 1867 में किया गया था और यहां ब्रिटिश एमपायर के सबसे कंभीर दिमागी पेशिंट इसको रखा जाता था लेकिन कुछ ही समय बाद इसे बंद करना पड़ा क्योंकि यहां होने वाली एबनॉमल अक्टिविटीज ने सभी को डरा दिया यहां काम करने वाली नर्स केरी का भूत कई बार देखा जाने लगा और कुछ दिनों बाद यहां की ही दूसरी नर्स और पेशिंट्स की भी भूत को देखा जाने लगा जिसकी वचह से इस विशाल असाइलम को बंद कर दिया गया 3. Montecristo Homestead Australia Montecristo Homestead Australia की New South Wales State में एक हॉंटेट घर है यहां के लोग इसे हॉंटेट मानते हैं क्योंकि यहां पर रहने वाली घोस्ट Mrs. Crawley की कहानिया प्रचलत है Mrs. Crawley अपने पथी की टेथ के बाद 23 सालों तक इस घर से बाहर नहीं आई उनकी डेथ भी यहीं हुई जिसके बाद से उनकी आत्मा को यहां के रूम्स में देखा जाता है ऐसा लगता है जैसे इस घर की देखवाल की जा रही हो जैसे अचानक लाइट का जल जाना और घर में होने वाली हल चल इस घर को किसी ने बेचने की कोशिश तक नहीं की 2. शनिवारवाडा पूने पूने में पेशवाओं के घर शनिवारवाडा को भी हौंटेड माना जाता है यहां रहने वाले वाजिराओं के समय में भी इसे अफशगुन के रूप में देखा जाता था क्योंकि इसके बनने के एक साल बाद ही कई सारी विचित्र घटनाएं होने लगी थी बाद में यहां नारायन राओ पेश्वा की हत्या करती गई थी जब उनके काका के दिल में पेश्वा बनने की इच्छा जागी दोस्तो नारायन राओ की उम्र बहुत कम थी और आखरी समय में वे अपने काका को बचाने के लिए चिलाता रहा हाला कि उसे ये पता नहीं था कि ये एक शड़ियंत्र था जो उसकी हत्या के लिए बनाया गया था आज भी यहां उस युवा पेश्वा की आवाजे सुनी जाती है और लोगों को ये रात में रुकने से मना किया जाता है भारत के सबसे हांटिट जगाओं में से ये किला अलवर में पड़ता है यहां पे रहने वाले सारे लोग अचानक से गायब हो गये थे कम से कम इदिहास में तो कोई प्रमुक घड़ना नहीं मिलती यहां की रानी को यहां रहने वाले तांत्रिक सिंगही के बारे में पता चला जो सब को नुकसान पहुचाना चाहता था ये पता चलते ही रानी ने उसे सजाय मौत का आदेश दे दिया लेकिन मरने से पहले उस तांत्रिक ने यहां के सारे लोगों के खत्म हो जाने की भवश्यवानी कर दी जिसके बाद ये किला धीरे धीरे खत्म होता गया उसने कहा था कि यहां किसी के घर के उपर छट नहीं रहेगी और आज भी यहां किसी घर पर छटर नहीं ठहर थी इस जगह के बारे में हमने पहले एक वीडियो बनाया था वो भी चेक करे सारे साइंटिस्ट्स ने यहां अपने उपकरण की मदद से माना है कि यहां कई भूत रहते हैं आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स उम्ईद है आप डरे नहीं होंगे हो सकता है आप भी कभी किसी खौफनाग चगहा पर गए हो अपनी गहानी हमें जरूर बताएं तो दोस्तों कैसा लगा हमारा यह वीडियो अपने विचार और अगले वीडियो के लिए सुझाब आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और आप यह भी बताएं की कि आपका कभी किसी